नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः target with Alok online institute में। मैं गौरव निरंजन नए वर्ष में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ, इसी उम्मीद के साथ कि नया वर्ष आपके लिए अधिक से अधिक लाभकारी हो। आप जो भी फॉर्म भरे हैं, भगवान की कृपा से, हम सभी के आशीर्वाद से उसमें आपका सिलेक्शन जरूर हो, ठीक है ना। इसी के साथ नए वर्ष का आगाज किया जाता है और खंड शिक्षा अधिकारी जिसकी अभी हम आपको तैयारी करा रहे हैं, इसी में आज एक नया टॉपिक पढ़ेंगे और टॉपिक का नाम है हमारा हिमालय। टॉपिक का नाम क्या है? तो इस टॉपिक का नाम है हिमालय। हिमालय पर्वत को पढ़ने से पूर्व कुछ बातें कर ली जाएं आपसे। देखिएगा, नया वर्ष है और नई जोश होना चाहिए, नई ऊर्जा होनी चाहिए और सबसे बड़ी बात कि जैसा ये नया वर्ष है वैसे ही आपको एक नई परीक्षा देनी है। तेरह वर्षों के बाद खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा, और उम्मीद है कि इस परीक्षा को आप निश्चित रूप से क्रैक करेंगे, निश्चित रूप से निकालेंगे और इसको क्रैक करने में हमारी, हमारी पूरी टीम आपके साथ जुटी हुई है। हमारी पूरी टीम, पूरी की पूरी टीम आपके साथ जुटी हुई है। कुछ चेहरे आपको दिखा दिए गए हैं, ravi sir अभी नहीं है, उनकी वीडियो भी आपको दो या तीन तारीख से मिलने लगेंगी। दूसरी बात अपने संदर्भ में है, आप अगर मुझे किसी अन्य चैनल, किसी अन्य इंस्टीट्यूट में देख रहे हैं तो ये मेरी कुछ मजबूरियां हैं कि मैं वहां भी पढ़ा रहा हूं, यहां भी पढ़ा रहा हूं। मैंने देखा कि आप लोगों के बीच में ये चल रहा है कि गौरव सर तो वहां पढ़ाते थे, यहां भी पढ़ा रहे हैं। target with alok मेरा था, मेरा है और मेरा ही रहेगा, या दूसरे शब्दों में target with alok में मैं हूं, target with alok में मैं था और target with alok में मैं रहूंगा। यहाँ के प्रत्येक बैच में ज्योग्राफी में आप मुझे ही पाएंगे और सिविल के बैच में आप alok sir को ही पाएंगे, ठीक ना। तो इस प्रकार की अगर आपके पास कोई है, कोई भटकाव कर रहा है कि सर वहां नहीं पढ़ाएंगे, तो ये सरासर गलत है। target with alok में मैं कल भी था, target with alok में मैं आज भी हूं और हमेशा ही रहूंगा। चलिए एक बार फिर से आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं पूरे target with alok ऑनलाइन की ओर से। स्टार्ट करते हैं हम हिमालय पर्वत, और हिमालय पर्वत को आज हम पढ़ेंगे। भारत का परिचय मैंने आपको संपूर्ण भारत का परिचय बता दिया था। अब आगे हिमालय को समझते हैं। आप एक नए कॉन्सेप्ट के साथ यहां से प्रश्न आते हैं। लोक सेवा आयोग खंड शिक्षा अधिकारी का फॉर्म लेकर आया है, खंड शिक्षा अधिकारी का फॉर्म लोक सेवा ले, लोक सेवा आयोग लेकर आया है। तो यहां पर उन प्रश्नों की आने की संभावना अधिक है जो लोक सेवा आयोग पूछता है। उदाहरण के तौर पर 15 दिसंबर 2019 को एक एग्जाम हुआ पीसीएस प्रीलिम्स 2019, और इसमें हिमालय पर्वत से एक प्रश्न पूछा गया। उस प्रश्न को अभी हम आपको समझा देंगे और किस प्रकार से नए प्रश्न बन सकते हैं उनको ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। तो अगर हम बात करते हैं हिमालय पर्वत श्रृंखला की, बात किसकी होती है? हिमालय पर्वत। तो पहली बात तो आपको याद रखना है कि हिमालय पर्वत नहीं है, बल्कि हिमालय के अंतर्गत कई सारे पर्वत हैं, इसलिए इसको एक नाम दे दिया गया और नाम दे दिया गया हिमालय पर्वत श्रृंखला। क्या नाम दे दिया गया? नाम दे दिया गया हिमालय पर्वत श्रृंखला। तो हिमालय पर्वत श्रृंखला में सबसे पहले हम हिमालय की उत्पत्ति देखेंगे। हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई, हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई, सबसे पहले हम इस पॉइंट पर चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले हम हिमालय की उत्पत्ति देख लेते हैं। आइए, आज से लगभग करोड़ों वर्ष पूर्व ये हमारी जो पृथ्वी है, इस पृथ्वी को एक नाम दे दिया गया था और पृथ्वी को नाम दिया जाता था पेंजिया। इस पृथ्वी को एक नाम दिया गया और नाम दे दिया गया पेंजिया। क्या नाम दिया गया? पेंजिया। और इस पेंजिया के बीचों बीच में एक सागर है, पेंजिया के बीचों बीच में एक सागर है और इस सागर को नाम दे दिया गया टेथिस सागर। इस सागर को क्या नाम दिया गया? सागर को नाम दे दिया गया टेथिस सागर। क्या नाम दिया गया? नाम दिया गया टेथिस सागर। टेथिस सागर के जो ऊपर वाला भाग है ये क्या है? तो टेथिस सागर के ऊपर वाला भाग अंगारा लैंड है। टेथिस सागर के ऊपर वाला भाग कौन सा है? तो टेथिस सागर के ऊपर वाला भाग अंगारा लैंड है और टेथिस सागर के नीचे वाला भाग जो है वो गोंडवाना लैंड है। ऊपर वाला अंगारा लैंड और नीचे वाला कौन सा है? तो नीचे वाला है आपका गोंडवाना लैंड, ठीक है ना। ये अंगारा और गोंडवाना लैंड में इसने टेथिस टेथिस सागर ने इसको बांट दिया, ठीक है ना। चलिए, हिमालय की उत्पत्ति के संदर्भ में जो सबसे अच्छा सिद्धांत माना जाता है वो हैरी हेस का प्लेट विवर्तन की सिद्धांत माना जाता है और कोबर का भूसन्नति सिद्धांत माना जाता है। तो इसकी उत्पत्ति के संदर्भ में दो सिद्धांत दिए गए। एक का नाम है प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत। क्या नाम है? प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत। एक सिद्धांत है आपका और इसका नाम है प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत। और दूसरा जो आपका है वो है कोबर का भूसन्नति सिद्धांत। कोबर का भूसन्नति, भूसन्नति क्या होती है? पानी के अथाह क्षेत्र को भूसन्नति नाम दे दिया गया, ठीक है ना। कोबर नामक व्यक्ति लाया था, इसलिए कोबर का भूसन्नति इसको सिद्धांत कहा जाता है। बस समझिएगा। हुआ क्या कि प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी में बताया गया कि जो हमारे सात महाद्वीप हैं उन महाद्वीपों को यहां पर महाद्वीप नाम ना देकर एक नाम दे दिया गया और नाम दे दिया गया, नाम दे दिया गया प्लेट। बताया गया कि सात बृहद प्लेटें हैं और अनंत छोटी प्लेटें हैं और इन सात बृहद प्लेटों में एक प्लेट महासागरीय प्लेट है, प्रशांत महासागरीय प्लेट, जबकि छह प्लेटें महाद्वीपीय प्लेटें हैं जिस पर हमारे महाद्वीप स्थित है, जिस पर हमारे क्या है, जिस पर हमारे महाद्वीप स्थित है। अगला देखिएगा, होता यह है कि एक हमारी ये प्लेट है और जो हमारी ये प्लेट है इस प्लेट का नाम है भारतीय प्लेट, एक हमारी प्लेट है, इस प्लेट का नाम है भारतीय प्लेट और यहां पर एक सागर है। इस प्रकार से एक सागर हुआ करता था। इस सागर का नाम है टेथिस सागर। इस सागर का नाम क्या है? तो इस सागर का नाम है टेथिस, टेथिस सागर या टेथिस भूसन्नति। चूंकि भारत के तीन ओर पानी है और भारत के तीन ओर जल होने के कारण इसको एक नाम दे दिया गया प्रायद्वीप। प्रायद्वीप का पठार, ये प्रायद्वीपीय पठार समान धरातल से ऊंचा, उबड़ खोबड़ संरचना जिसकी औसत ऊंचाई 500 से 800 मीटर के मध्य में हो, उसको हम पठार कहते हैं। क्या कहते हैं उसको हम? पठार। तो इस भारतीय प्लेट से या भारतीय पठार से टेथिस सागर की ओर नदियां जाती थी और ये नदी टेथिस सागर में अपना पानी गिरा रही थी। ये नदी जा रही है, ऐसे नदी जा रही है, ये नदी जा रही है और अपना जल कहाँ गिरा रही है? अपना जल टेथिस सागर में गिराती है। अपना जल कहाँ गिराती है? तो ये अपना जल टेथिस सागर में गिरा देती है। ये नदियां जा रही हैं। अब बताइएगा, अगर मैं नदी की बात करूं तो नदी हमेशा ऊंचे वाले स्थानों से निचले स्थानों की ओर बहती है। नदी हमेशा ऊंचे वाले स्थानों से निचले स्थानों की ओर बहती है। इस पॉइंट को नोट किया जाए तो अगर यहां से भारतीय प्रायद्वीप से या भारत के पठारी क्षेत्र से नदियां टेथिस सागर की ओर प्रवाहित हो रही हैं, मतलब ये वाला क्षेत्र अधिक ऊंचा है, ये वाला क्षेत्र अधिक ऊंचा है अपेक्षाकृत इस क्षेत्र के जहां पर टेथिस सागर है। तो टेथिस सागर जहां पर है वो निचला क्षेत्र है और प्रायद्वीपीय पठार या प्रायद्वीपीय भारत ऊंचा क्षेत्र है। कैसा क्षेत्र है? ऊंचा। इस ऊंचे वाले क्षेत्र से निचले क्षेत्र की ओर नदी जा रही है और कोई भी नदी होगी वह केवल पानी अकेला लेकर प्रवाहित नहीं होती है, नदी अपने साथ अवसादों को लेकर भी बहती है। अवसाद क्या होते हैं? रेत, कंकड़, बालू, पत्थर, चिलका या चीका, इन सभी को हम क्या कहते हैं? रेत, कंकड़, बालू, इन सभी को हम अवसाद कह देते हैं, सेडिमेंट, अवसाद। साथ ही साथ नदी, जब भी नदी बहती है जल और जल के साथ उसमें कई प्रकार के पेड़ पौधे और कई प्रकार के पेड़ पौधों के साथ उसमें कई प्रकार के क्या पाए जाते हैं? कई प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं। कई प्रकार के पेड़ पौधे और कई प्रकार के क्या पाए जाते हैं? कई प्रकार के जीव जंतु भी पाए जाते हैं, ठीक ना। अब लगातार नदी अपने साथ अवसादों को बहाकर ले जा रही थी और इन अवसादों का जमाव ये हरे रंग से जो बना रहे हैं ये अवसाद है। इन अवसादों का जमाव कहाँ होता रहा? अवसादों का जमाव टेथिस सागर में हो रहा था। टेथिस सागर के ऊपर यहां पर एक और प्लेट है, एक बृहद प्लेट है और इस प्लेट का नाम है यूरेशियन प्लेट। इस प्लेट का नाम क्या है? तो इस प्लेट का नाम है यूरेशियन प्लेट। क्या नाम है? Eurasian plate. तो हुआ क्या कि यूरेशियन प्लेट नीचे की ओर आई या भारतीय प्लेट, ये भारतीय प्लेट है, इंडियन प्लेट यानी भारतीय प्लेट। हुआ क्या कि जब यूरेशियन प्लेट नीचे की ओर आई या भारतीय प्लेट ऊपर की ओर गई, यानी ये दोनों प्लेटें आपस में टकरा गई। जब ये दोनों प्लेटें आपस में टकराई तो जो यहाँ पर अवसाद है, जो यहाँ पर अवसाद है, ये अवसाद समान धरातल से, यह अवसाद समान धरातल से कहाँ हो गया? अवसाद समान धरातल से ऊँचा हो गया। और जब ये अवसाद समान धरातल से ऊँचा हो गया तो एक पर्वतनुमा संरचना की निर्माण हो गया और इस पर्वतनुमा संरचना को नाम दे दिया गया हिमालय पर्वत। क्या नाम दे दिया गया? इस पर्वतनुमा संरचना को एक नाम दे दिया गया हिमालय पर्वत। तो हिमालय पर्वत की उत्पत्ति दो प्लेटें, भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट के टकराने के कारण हुई। भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट के टकराने के कारण हुई। अगर ये बीच में अवसाद ना होता तो शायद हिमालय की उत्पत्ति ना हो पाती। समझ रहे हैं बात को? अब यहाँ पर जब अवसाद जमा होता रहा तो पर्याप्त मात्रा में अवसाद हो गया और यह अवसाद समान धरातल से ऊँचा आ गया। जब यह अवसाद समान धरातल से ऊँचा हो गया तो उसी को हमने नाम दे दिया हिमालय पर्वत। अब समझिएगा, अब यहाँ पर चूँकि पर्वत हो गया तो पर्वत ऊँचे होते हैं। अब जो नदी पहले इस दिशा में जा रही थी, टेथिस सागर की ओर जो नदी जा रही थी, अब जहाँ पर हिमालय पर्वत है वह नदी अब उल्टे दिशा में प्रवाहित होगी, यानी अब वो हिमालय से विपरीत, यानी पहले ऐसी जा रही थी हिमालय की ओर, अब हिमालय से वो निकलती हुई प्रतीत होगी। ऐसी नदियाँ जो उनकी उत्पत्ति हिमालय की, या ऐसी नदियाँ जिनका मार्ग हिमालय के निर्माण होने के बाद परिवर्तित हो गया है, उन नदियों को किस नाम से जाना जाता है। और ऐसी भी नदियाँ हैं जिनका जो पहले जिस मार्ग में प्रवाहित हो रही थी अभी भी उसी भी मार्ग में प्रवाहित हो रही हैं, उन नदियों को किस नाम से जाना जाता था? तो उन नदियों को परिवर्ती या पूर्ववर्ती नदी के नाम से जाना जाता है। जो नदी जिस रूप में पहले बह रही थी उसी रूप में अभी बह रही है। और ऐसी नदियाँ जिनका जिनके बहाव की दिशा में हिमालय की उत्पत्ति के बाद परिवर्तन हो गया, उनको अनुवर्ती नदी नाम दे दिया गया। क्या नाम? गंगा इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। गंगा इसका सबसे बड़ा उदाहरण है, हिमालय के क्षेत्र से निकलती है, ठीक ना। अगला पॉइंट देखिएगा, जब भी यहाँ पर अवसाद, अवसाद के साथ साथ पेड़ पौधे भी पाए जाएँगे अवसाद में, और अवसाद के साथ साथ उसमें जीव जंतु भी पाए जाएँगे, पेड़ पौधे और जीव जंतु। तो जब पेड़ पौधे और जीव जंतु किसी स्थान पर पाए जाते हैं तो धीरे धीरे सड़ने गलने के बाद इनके द्वारा जीवाश्म का निर्माण हो जाता है। इनके द्वारा किसका निर्माण हो जाता है? तो इनके द्वारा जीवाश्म का निर्माण हो जाता है। अगर मैं आपसे कहूँ कि जो हिमालय पर्वत है, अगर मैं आपसे कहूं ये जो हिमालय पर्वत है, क्या इस हिमालय पर्वत में जीव जंतु, क्या इस हिमालय पर्वत में जीव जंतु या पेड़ पौधों के अवशेष पाए जाएंगे या नहीं पाए जाएंगे? तो हिमालय पर्वत में जीव जंतु और पेड़ पौधों के अवशेष अवश्य पाए जाएंगे, अवश्य पाए जाएंगे, क्योंकि जहां पर आज हिमालय है वहां पर पहले अवसाद थे, यानी वहां पर पहले टेथिस हिमालय हुआ करता था। अब समझिएगा, अगर मैं आपसे कहूं कि एक पदार्थ है, ईंधन है, ईंधन खनिज कोयला, और कोयला की प्राप्ति, कोयला की प्राप्ति कहां से होती है ये बाद में, पहले कोयला का निर्माण या कोयला की प्राप्ति ही समझ लेते हैं। कोयला हमें ऐसे स्थानों पर मिलेगा जहां पर जीव जंतुओं के अवशेष पाए जाएंगे, अर्थात जहां पर जीव जंतुओं के अवशेष हैं वहीं पर कोयला मिलता है। हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में जीव जंतुओं के अवशेष पाए जाने के कारण हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में किसके कौन प्राप्त होगा? हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में कोयला की प्राप्ति होगी। और यही कारण है कि हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में, और यही कारण है कि हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में कश्मीर से, जम्मू कश्मीर से एंथ्रासाइट कोयले की प्राप्ति होती है। किसकी प्राप्ति होती है? एंथ्रासाइट कोयले की प्राप्ति होती है। और एंथ्रासाइट कोयला, कोयला चार प्रकार का होता है, उन चारों प्रकारों में सबसे उत्तम कोयला जो है वो एंथ्रासाइट ही होता है। उसके बाद बिटुमिन्स होता है, लिग्नाइट होता है और पीट होता है। तो सर्वोच्च गुणवत्ता वाला या सबसे उच्च कोटि का जो कोयला है वो एंथ्रासाइट ही होता है। और भारत में केवल एक जगह से मिलता है, जम्मू कश्मीर से। और जम्मू कश्मीर में हिमालय पर्वतीय क्षेत्र से मिलता है। और हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में क्यों मिलता है? क्योंकि हिमालय का जो निर्माण है वो जीव जंतुओं के अवशेषों से हुआ है, यानी वहां पर जीव जंतुओं के अवशेष पाए जाते हैं। बोलिएगा यहां तक कोई समस्या? अब समझिएगा, जब टेथिस सागर है ये, टेथिस सागर में जब जीव जंतु और रेत पत्थर का जमाव था, जब यहां से चट्टान का निर्माण करेंगे तो निश्चित सी बात है इन चट्टानों में जीव जंतुओं के अवशेष पाए जाएंगे, साथ ही साथ परतें पाई जाएंगी। तो हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में जो चट्टानें पाई जाती हैं वह चट्टानें किस प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं? तो हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में अवसादी चट्टानें पाई जाती हैं। हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में कौन सी चट्टानें पाई जाती हैं? तो हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में अवसादी चट्टान पाई जाती है। ये बात आपको नोटिस करनी है, ये बात आपको याद रखनी है, ठीक ना। बोलिएगा यहां तक अगर कोई समस्या हो, यहां तक अगर कोई समस्या हो तब बताइए आप, नहीं है ना। चलिए, तो <clears throat> इसमें आप क्या बनाएंगे, ठीक ना, समझ गए ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। हिमालय, हिमालय पर्वत नहीं है बल्कि हिमालय पर्वत श्रृंखला है। हिमालय पर्वत नहीं है बल्कि हिमालय पर्वत श्रृंखला है। इसी को हम अच्छे से समझाते हैं आपको। हिमालय, हिमालय पर्वत श्रृंखला, हिमालय पर्वत श्रृंखला। पहला पॉइंट हिमालय पर्वत श्रृंखला का, हिमालय पर्वत श्रृंखला जो है वो नवीन मोड़दार, नवीन मोड़दार और मोड़दार के लिए एक शब्द और यूज कर सकते हैं वलित। नवीन मोड़दार वलित पर्वत है। हिमालय एक नवीन मोड़दार वलित पर्वत है, ठीक ना। तो पहले हम नवीन समझते हैं। नवीन का मतलब नया, और नया हम उसको कहेंगे जिसकी ऊंचाई में आज भी वृद्धि हो रही हो, जिसकी ऊंचाई में आज भी वृद्धि हो रही हो। हिमालय पर्वत पर विश्व की सबसे ऊंची चोटी है और हिमालय पर्वत में या हिमालय पर्वत पर विश्व की जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम माउंट एवरेस्ट है। माउंट एवरेस्ट हिमालय पर्वत पर विश्व की ये सबसे ऊंची चोटी है। और हम माउंट एवरेस्ट की बात करें तो इसकी ऊंचाई कहीं पर आपने देखा होगा इसकी ऊंचाई 8848 मीटर लिखा होगा और कहीं पर इसकी ऊंचाई 8850 मीटर लिखा होगा, यानी दो मीटर का अंतर पाया जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ये नवीन है, आज भी इसमें उत्थान की प्रक्रिया जारी है, आज भी इसमें उत्थान की प्रक्रिया जारी है। कभी ये, कभी इसकी ऊंचाई दो मीटर कम हो जाती है, कभी बढ़ रही है, मतलब दिन प्रतिदिन इसकी ऊंचाई में परिवर्तन हो रहा, बढ़ रही है और बढ़ने के कारण ही ये सिद्ध हो जाता है कि यह किस प्रकार का पर्वत है, यह एक नवीन पर्वत है। कैसा पर्वत है? नवीन। दूसरी बात आती है मोड़दार या वलित, इंग्लिश में फोल्डेड माउंटेन बोलते हैं। मैं यहां पर एक शब्द लिखता हूं वलित, मैंने एक शब्द लिखा वलित। अगर इस वलित में से, अगर इस वलित में से मैं क्या करूं, एक मिनट रुकिएगा, अगर इस वलित में से मैं ता हटा दूं, इस वलित में से अगर मैं ता हटा दूं और इस वलित में से अगर मैं ये मात्रा भी हटा दूं, अगर इस वलित में से मात्रा भी हटा दूं तो क्या बचता है? बल यानी फोर्स, बल यानी फोर्स। दो प्लेटें थी, भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट। जब ये दोनों प्लेटें टकराएंगी, जब ये दोनों प्लेटें टकराएंगी तो क्या एक दूसरे पर फोर्स लगाएंगी या नहीं लगाएंगी? बिल्कुल लगाएंगी भाई, एक दूसरे पर फोर्स लगाएंगी। जब भी दो प्लेटें आपस में टकराती हैं तो वह प्लेटें एक दूसरे पर फोर्स लगाती हैं और फोर्स लगाने के कारण जो बीच वाला क्षेत्र होता है वो ऊपर उठ जाता है। देखिएगा, देखिएगा, समझिएगा, यहां पर मान लीजिएगा ये दो प्लेटें हैं, मैं जानबूझ के ऊपर नहीं उठाऊंगा, ऐसा आपको लग रहा होगा लेकिन नहीं है ऐसा, ठीक ना।
प्लेटें जैसी आएंगी, जैसे ही टकराएगा भाग, तो टकराने के बाद ये भाग अपने आप ऊपर जाएगा। कहाँ की ओर जाएगा? ये सीधी आएंगी और टकराएंगे तो ये भाग आपका ऊपर जाएगा ही जाएगा। तो जब ये ऊपर वाला ऊपर चला गया भाग और ये भाग ऊपर जाके ऐसे श्रृंग और गर्त के रूप में निर्मित हो गया, तो श्रृंग और गर्त के रूप में निर्मित होने के कारण ही इसको एक नाम दे दिया गया। नाम दे दिया क्या? मोड़दार पर्वत, इंग्लिश में फोल्डेड माउंटेन। मोड़दार पर्वत, इंग्लिश में फोल्डेड माउंटेन। अब यहीं पर मैं आपको और चीजें समझा देता हूं, यहीं पर मैं और चीजें समझा देता हूं, आपको एक एक चीज समझ में आएगी। ये मोड़दार या वलित पर्वत में जो उठा हुआ भाग होता है, इसको ज्योग्राफी की भाषा में अपनति कहा जाता है। इसको ज्योग्राफी की भाषा में अपनति कहा जाता है। और जो नीचे वाला भाग होता है इसको भूगोल यानी ज्योग्राफी की भाषा में अभिनति कहा जाता है। अपनति और अभिनति। अगर हम अपनति की बात करते हैं तो सबसे ऊंचा उठा हुआ भाग और सबसे ऊंचा उठा हुए वाले भाग को सामान्य अर्थों में हम एक नाम दे देते हैं चोटी, या इसी को एक नाम दे देते हैं शिखर। क्या नाम दे देते हैं? चोटी, या इसी को एक नाम दे दिया जाता है शिखर। और जो गहरा वाला भाग होता है जहां पर अभिनति है, इस गहरे वाले भाग को एक नाम दे दिया जाता है और नाम दे दिया जाता है घाटी। इस गहरे वाले भाग को एक नाम दे दिया गया और नाम क्या दे दिया गया? नाम दे दिया गया घाटी। दोनों चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है ना। तो जो गहरा वाला स्थान होगा वो घाटी। एक बात यहां से स्पष्ट हो गई कि अगर मैं आपसे कहूं कि घाटियों का विस्तार किस हिमालय में या घाटियों का विस्तार किस प्रकार के पर्वतों में पाया जाता है, पर्वत कई प्रकार के होते हैं, जैसे ब्लॉक पर्वत, जैसे हार्ज पर्वत, जैसे ब्लॉक पर्वत हो गया, जैसे हार, हार्ज पर्वत हो गया, फोल्डेड माउंटेन हो गया, ज्वालामुखी पर्वत हो गए, कई प्रकार के पर्वत होते हैं। तो घाटियों का विकास सर्वाधिक या घाटी जिस पर्वतों में या घाटी जिन पर्वतों में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है उनका नाम मोड़दार पर्वत है। कश्मीर की घाटी कश्मीर में है, हिमालय पर्वत है। कुल्लू मना, मनाली घाटी, ठीक ना, कांगड़ा घाटी, काठमांडू घाटी, फूलों की घाटी, ये सारी की सारी घाटियां हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में है। दक्षिण भारत की एक बड़ी महत्वपूर्ण घाटी है केरल में, जिसका नाम है शांत घाटी। और शांत घाटी नीलगिरी पर्वत पर है और नीलगिरी, अन्नामलाई, कार्डमम तीनों के तीनों पर्वत मोड़दार पर्वतों के उदाहरण है। तो मोड़दार पर्वत जहां पर होंगे वहां पर निश्चित रूप से घाटियों का विकास हुआ रहेगा। क्यों? क्योंकि ये श्रृंग और गर्त के रूप में पाए जाते हैं, तो नीचे वाला भाग इसमें क्या कहलाता है? नीचे वाला भाग इसमें घाटी कहलाता है, ठीक ना। चलिए अगला पॉइंट पढ़ते हैं। तो हिमालय एक नवीन मोड़दार पर्वत है। हिमालय क्या है? तो हिमालय एक नवीन मोड़दार पर्वत है, ठीक ना। चलिए दूसरा पॉइंट, हिमालय की बात करें, विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला, विश्व की सबसे ऊंची, विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला, तो हिमालय क्या है? हिमालय विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। अगर ऊंचाई की बात करें तो लगभग 5500 मीटर एवरेज है, औसत ऊंचाई एवरेज। अगर इसकी औसत ऊंचाई की बात की जाए तो 5500 मीटर इसकी औसत ऊंचाई है। कितनी ऊंचाई है? 5500 मीटर इसकी औसत ऊंचाई है, ठीक ना। अगर हम लंबाई की बात करें तो एंडीज, एंडीज पर्वत श्रृंखला आपके दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है, प्रशांत महासागर के तट पर। यह भी एक नवीन मुड़दार पर्वत का उदाहरण है। तो एंडीज के बाद, एंडीज के बाद विश्व की दूसरी, एंडीज के बाद विश्व की दूसरी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज के बाद विश्व की दूसरी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, यानी एंडीज की लंबाई सर्वाधिक है और दूसरे नंबर पर हमारा, हमारा पर्वत है जिसका नाम क्या है? हिमालय। अगर आपसे पूरब से पश्चिम में लंबाई पूछी जाती है तो लगभग लगभग 2500 किलोमीटर, लगभग कितना? पच्चीस सौ, पच्चीस सौ किलोमीटर पूरब से पश्चिम में विस्तार इसका, ठीक ना। अगला पॉइंट देखिएगा, चौथा पॉइंट, हिमालय पश्चिम में अधिक चौड़ा है। अभी हम डायग्राम बनाएंगे। पश्चिम में अधिक चौड़ा है, पश्चिम में अधिक चौड़ा है एवं पूर्व में, एवं पूर्व में अधिक ऊंचा है, एवं पूर्व में अधिक ऊंचा है। पूर्व में क्या है? अधिक ऊंचा। आइए हम एक डायग्राम बना देते हैं, देखिए समझिएगा। चलिए, ऐसा हमने भारत आपको बनाया है। यहां पर मान लीजिएगा ये आपका हिमालय है, ठीक ना। तो नेपाल के बाद का क्षेत्र जो है यहां से इसको हम ईस्टर्न हिमालय बोलते हैं, पूर्वी हिमालय, और इस वाले क्षेत्र को हम पश्चिमी हिमालय बोलते हैं, ठीक ना। इसको हम पूर्वी हिमालय और इसको, तो ये जो पूर्वी हिमालय है यहाँ पर विश्व की सबसे ऊंची ऊंची चोटियां हैं, जैसे माउंट एवरेस्ट है, कंचनजंगा है, धौलागिरी है, सबसे ऊंची। और ये वाला क्षेत्र जो है ये अधिक चौड़ा है, यहाँ पर ये फैला हुआ अधिक है। तो पश्चिमी हिमालय पर्वत अधिक चौड़ा है जबकि पूर्व में इसकी ऊंचाई अधिक है। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, हिमालय पर्वत की ऊंचाई अधिक पाई जाती है कहां पर? पूर्वी हिमालय में।
और पूर्वी हिमालय में ऊंचाई अगर अधिक है तो पश्चिमी हिमालय, पश्चिमी क्षेत्र में क्या है, अधिक मात्रा में पश्चिमी पश्चिमी मात्रा में चौड़ा है, ये बात आपको याद रखनी है। पूरब में ऊंचाई अधिक है और पश्चिम में इसकी चौड़ाई अधिक है, ठीक ना, बस इतना याद रखना है। चलिए इसके बाद हम लोग एक काम कर लेते हैं, ये हिमालय के बारे में हमने तीन चार आपको पॉइंट समझाए हैं, आप आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, ठीक ना, इसका एक आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा, ठीक ना। अब देखिएगा यहां से हम हिमालय का वर्गीकरण करते हैं, ठीक ना, हिमालय का वर्गीकरण। तो हिमालय के अंतर्गत अभी मैं डायग्राम बनाऊंगा, आप उससे नहीं कर रहिएगा। हिमालय का अगर वर्गीकरण किया जाए तो हिमालय को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक को ट्रांस हिमालय कहते हैं और एक को हिमालय ही कहते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं समझाएंगे, हम सीधा सीधा समझाएंगे। हिमालय को हमने चार भागों में बांटा, हिमालय को हमने चार भागों में बांटा। एक को हमने नाम दे दिया ट्रांस हिमालय। ये ट्रांस जो है, ट्रांस का अर्थ प्राचीन होता है, हिमालय पर्वत का सबसे प्राचीन भाग है ट्रांस हिमालय। दूसरा जो है उसका नाम है बृहद हिमालय, बृहद हिमालय, ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय के बाद है बृहद हिमालय। बृहद हिमालय के बाद तीसरा जो है उसका नाम है लघु, लघु हिमालय। तीसरा कौन सा है? लघु हिमालय। और चौथा जो है इस हिमालय का नाम क्या है? तो इस हिमालय का नाम है शिवालिक हिमालय। इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है शिवालिक हिमालय। ये चार हिमालय है, ठीक है। मानचित्र में कहा भी समझाएंगे आपको। यहां पर थोड़ी सी चीजें याद रखनी है। ये सबसे प्राचीन है, आपसे क्वेश्चन पूछेगा हिमालय का सबसे प्राचीन भाग ट्रांस हिमालय, और शिवालिक सबसे नवीन भाग है, सबसे नवीन भाग। शिवालिक क्या है? तो शिवालिक सबसे नवीन भाग है। बृहद हिमालय ये सर्वाधिक ऊंचा भाग है। बृहद हिमालय क्या है? तो बृहद हिमालय सर्वाधिक ऊंचा है। और लघु हिमालय, तो लघु हिमालय सर्वाधिक निचला भाग है। क्या है ये? तो ये सर्वाधिक निचला है, एक ऊंचा है एक निचला है, ठीक ना। ये चार। अगर मान लीजिएगा मानचित्र देख लेते हैं, अगर मैं आपसे कहूं मानचित्र में ये कहां पर है, अगर मैं आपसे कहूं कि मानचित्र में कहां पर है, तो देखिए समझिएगा मानचित्र में कहां है, तो मानचित्र में यहां पर है। यहां पर एक हिमालय है, इसको हम एक नंबर दे देते हैं, यानी ये ट्रांस हिमालय है। यहां से लेकर एक पर्वत श्रृंखला ऐसी फैली हुई है, ए ऐसे नामचा बारवा, एक क्वेश्चन पूछा गया था अभी, नामचा बारवा तक है। ये दूसरा है, ये बृहद हिमालय है, ठीक ना। एक यहां पर ऐसा है, ये चार भागों में टूट गया है, ये तीसरा यानी ये लघु हिमालय है, और एक है जो हिमालय से लेकर असम तक फैला है, ये चौथे नंबर का है, और जो चौथे नंबर का है इसका नाम है शिवालिक। तो जैसे हमने यहाँ पर नंबरिंग दी वैसे यहाँ पर। आप जानते हैं भारत का सबसे उत्तरी स्थान कौन सा है? भारत का सबसे उत्तरी स्थान इंदिरा कॉल है। भारत का सबसे उत्तरी स्थान इंदिरा कॉल है। वो आपसे क्वेश्चन पूछेगा, यदि आप भारत के सबसे उत्तरी स्थान से चलना प्रारंभ करते हैं, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में जा रहे हैं आप, आप हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में चलना प्रारंभ करते हैं भारत के सबसे उत्तरी स्थान से, तो सबसे पहले आपको कौन सा पर्वत मिलेगा? यह क्रम से व्यवस्थित कीजिएगा तो सबसे पहले एक नंबर का यानी ट्रांस मिलेगा, उसके बाद बृहद मिलेगा, उसके बाद लघु मिलेगा, उसके बाद क्या मिलेगा? शिवालिक। यदि आप उत्तर से दक्षिण जाते हैं तो सबसे पहले ट्रांस, उसके बाद बृहद, उसके बाद लघु और उसके बाद शिवालिक। यानी जो हमने ये अपने हिमालय बनाए हैं, अगर आप ट्रांस से शिवालिक हिमालय की ओर जा रहे हैं तो किस दिशा से किस दिशा की ओर जा रहे हैं? तो आप नॉर्थ से साउथ की ओर जा रहे हैं। कहां से कहां की ओर जा रहे हैं? तो आप नॉर्थ से कहां की ओर जाते हैं? नॉर्थ से आप साउथ की ओर जाते हैं। इस बात को आपको याद रखना है, ठीक है ना। नॉर्थ से आप कहां की ओर जाते हैं? साउथ। अब ये जो हिमालय क्षेत्र है, हिमालय के क्षेत्रों में यहां पर कुछ संरचनाएं पाई जाती है। इस संरचना का नाम है I T, I T S Z, ठीक है ना, I T S Z. उसके बाद यहां पर एक संरचना पाई जा रही है M B F, M C T, H F F. तो हम यहां पर बना देते हैं। यहां पर ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय के बीच में एक संरचना है जिसका नाम है I T S Z. I से है इंडस और टी से त्सांगपो, यानी सिंधु और ब्रह्मपुत्र नदी के बीच का क्षेत्र, इंडस त्सांगपो सचर जोन। उसके बाद यहां पर है मैन सेंट्रल थ्रस्ट, एमसीटी बृहद हिमालय को लघु हिमालय से अलग करती है। लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय के बीच में यहां पर एमबीएफ है, main boundary fault, M A I N main boundary, B O U N D R Y, main boundary fault, F A U L T. यहां पर है M A I N main central, central, main central thrust, main central thrust है यहाँ पर, ठीक ना। यहाँ पर कौन सा है? तो यहाँ पर है main central thrust, S E C E N T R L, main central thrust, ठीक ना। अब शिवालिक हिमालय, तो यहाँ पर एच एफ एफ है, Himalayan front fault, Himalayan front fault. और हिमालयन, हिमालयन फ्रंट फॉल्ट के नीचे यहाँ पर उत्तर भारत का विशाल मैदान है, उत्तर भारत का विशाल मैदान, उत्तर भारत का मैदान है यहाँ पर। क्या है? तो यहाँ पर उत्तर भारत का मैदान है। इसमें देखिएगा, जैसे ही आप इन हिमालयों से नीचे उतरेंगे, यानी ट्रांस बृहद लघु शिवालिक हिमालय के नीचे उतरेंगे, ये जो क्षेत्र दिख रहा है आपको, ये उत्तर भारत का मैदान कहलाता है। ये क्या है? उत्तर भारत, नॉर्थ इंडिया प्लेन है, उत्तर भारत का मैदान है। क्या है? तो ये उत्तर भारत का मैदान। यहाँ पर क्या है? तो यहाँ पर उत्तर भारत का मैदान है और उत्तर भारत के मैदान के बीच में, यानी शिवालिक हिमालय और उत्तर भारत के मैदान के बीच में यहाँ पर एक संरचना है और यहाँ पर जो संरचना है, इस संरचना का नाम एच एफ एफ है, हिमालयन फ्रंट फॉल्ट। क्या है? एच एफ एफ है और एच एफ एफ का फुल फॉर्म होता है हिमालयन फ्रंट फॉल्ट, ठीक ना। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा यहाँ से, तो बस यही है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट Lecture आपको कल मिल जाएगा और कल जब आपको Lecture मिलेगा तो उसमें हम एक हिमालय उठाएंगे, ट्रांस हिमालय, और ट्रांस हिमालय को पूरा का पूरा आपको समझा देंगे, ठीक ना। ट्रांस हिमालय, उसके बाद हम बृहद हिमालय उठाएंगे, बृहद हिमालय को समझा देंगे। इस प्रकार से हम पूरी की पूरी जर्नी अपनी इसी प्रकार से तय करेंगे, ठीक है मित्रों। स्क्रॉलिंग में नंबर चल रहा है, BEO यानी खंड शिक्षा अधिकारी का प्रवेश target with Alok online institute में प्रारंभ है। जो भी इच्छुक हो वो ले सकते हैं। यकीन रखिएगा हमारे ऊपर, हमारी टीम के ऊपर, ravi sir के ऊपर, हमारे ऊपर कि आपको हम निश्चित रूप से सफलता दिलाएंगे और आपके साथ पूरे के पूरे न्याय के साथ आपके साथ पढ़ाई की जाएगी, ठीक ना। चलिए, तो इन्हीं, इन्हीं शब्दों के साथ आप लोगों को फिर से एक बार हैप्पी न्यू ईयर, नए, नए साल की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। ये वर्ष आपके लिए मंगलमय हो, ठीक है मित्रों, धन्यवाद।